तो शुरू करें तो आज के इस video में हम कंपेयर करेंगे Exynos 2100 के साथ आज हम Mediatek Dimensity 1000 plus की फुल डिटेल Compareson करेंगे। दोनों चिपसेट ही दोनों कंपनी की तरफ से आने वाला सबसे बेस्ट लेवल की चिप है और आज हम इन्हीं दोनों बेस्ट चिपसेट के साथ कंपेयर करके बताएंगे दोनों में से कौन सा आपको बेटर मिलता है। तो आप अगर इस बारे में कुछ जानना चाहते हो इस video को एंड तक ज़रूर देखना। शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले दोनों चिपसेट की एनएम की टेक्नोलॉजी से हम लोग शुरुआत करते हैं। तो जो Mediatek Dimensity 1000 plus chip है ये आपको मिलता है सेवन एन एम की फिनफेट टेक्नोलॉजी में, और जो Exynos 2100 है ये आपको मिलता है फाइव एन एम की टेक्नोलॉजी में। तो अगर फाइव एन एम को सेवन एन एम के साथ कंपेयर किया जाए तो 40% से भी ज़्यादा आपको पावर एफिशिएंसी में आपको बेटर मिलता है और उसके साथ आपको 10 से 12% तक बेटर आपको परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलता है। बात कर लें दोनों का अगर सीपीयू के साथ कंपेयर किया जाए तो कौन सा आपको बेटर मिलता है। आपको Mediatek Dimensity 1000 plus में टोटल आपको 8 कोर मिलता है, जिनके अंदर 4 कोर और 4 कोर में डिवाइड किया गया है। 4 कोर आपको परफॉर्मेंस के लिए क्लॉक है और 4 कोर आपको एफिशिएंसी के लिए क्लॉक है। जो 4 कोर आपको परफॉर्मेंस के लिए है इसमें आपको कॉर्टेक्स ए 77 में 2.6 गीगाहर्ट्ज़ तक बूस्ट क्लॉक मिलता है और आपको 4 कोर जो कि एफिशिएंसी के लिए क्लॉक है ये आपको कॉर्टेक्स ए 55 में 2.0 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक मिलता है। बात कर लें Exynos 2100 के बारे में, इसमें आपको टोटल 8 कोर मिलता है, लेकिन इसके अंदर 1 कोर, 3 कोर और 4 कोर में डिवाइड किया गया है। 1 कोर आपको हायर परफॉर्मेंस के लिए क्लॉक है जो कि आपको कॉर्टेक्स ए 78 में 3.0 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक है और आपको और 3 कोर आपको मिलते हैं कॉर्टेक्स ए 78 एस में, जो कि आपको कॉर्टेक्स ए 78 का लाइटर वर्जन बोल सकते हो और ये आपको क्लॉक मिलता है 2.84 गीगाहर्ट्ज़ तक। और जो 4 कोर है ये आपको मिलता है एफिशिएंसी के लिए, जो कि आपको क्लॉक है कॉर्टेक्स ए 55 में 2.0 गीगाहर्ट्ज़ में। तो अगर दोनों के साथ कंपेयर किया तो बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही बेटर आपको मिलता है Exynos 2100। बात कर लें दोनों का अगर जीपीयू के बारे में बात किया जाए कौन सा आपको बेटर मिलता है, और आप सभी लोगों को पता है Exynos और जो मली जो जीपीयू होता है ये आपको सेम जीपीयू प्रोवाइड करते हैं। Exynos की तरफ से भी मली का आपको जीपीयू आता है और जो आपको MediaTek की तरफ से भी आपको मली का जीपीयू आता है। जो Mediatek Dimensity 1000 plus है इसमें आपको मली जी का 77 का आपको जीपीयू मिलता है एम सी सेवन टेक्नोलॉजी के साथ। और उसके साथ ही अगर हम बात करूँ Exynos 2100 के बारे में, इसमें भी आपको जो माली का आपको जीपीयू होता है इसमें आपको मली का सबसे पावरफुल और सबसे लेटेस्ट जीपीयू होता है। मली जी का आपको 78 का जीपीयू मिलता है जो कि एम सी टेन टेक्नोलॉजी के साथ आता है और उसके साथ ही ये आपको 6 कोर में मिलता है। तो अगर दोनों के साथ कंपेयर किया जाए बहुत ही ज़्यादा आपको परफॉर्मेंस और बहुत ही ज़्यादा जीपीयू में आपको बूस्ट मिल जाता है आपको Exynos 2100। बात कर लें दोनों की अगर कनेक्टिविटी के बारे में बात किया जाए यानी कि 5G के बारे में, दोनों चिपसेट आपको 5G मिलता है, लेकिन अगर हम डाउनलोड और अपलोड स्पीड के बारे में बात किया जाए Exynos 2100 में आपको एक सिक्सटी का मॉडेम यूज़ है, जिसके अंदर 5G में डाउनलोड स्पीड हो जाता है 7.5 Gbps और अपलोड स्पीड 3.0 Gbps। उसके साथ ही अगर हम बात करूं Mediatek Dimensity 1000 plus की, इसके अंदर एक्स फिफ्टी फाइव का आपको मॉडेम यूज़ है, जिसके अंदर डाउनलोड स्पीड हो जाता है 4.7 Gbps तक और अपलोड स्पीड हो जाता है 2.7 Gbps तक। उसके साथ ही अगर हम 4G के बारे में बात किया जाए, 4G में भी आपको थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो Mediatek Dimensity 1000 plus है, इसके अंदर 4G में आपको डाउनलोड स्पीड 1.2 Gbps तक मिलता है और अपलोड स्पीड आपको 320 MB मिलता है। और अगर हम बात करूँ 4G में Exynos 2100 के बारे में, इसमें आपको डाउनलोड स्पीड 3 Gbps तक मिलता है और अपलोड स्पीड 1.3 Gbps तक मिलता है। तो अगर दोनों के साथ कंपेयर किया तो क्लियर विनर निकल के आता है Exynos 2100। बात कर लें दोनों का अगर रैम के टाइप के बारे में बात किया जाए, दोनों का जो रैम का टाइप है इसमें भी आपको डिफरेंस मिलता है। जो Mediatek Dimensity 1000 plus chip है, इसमें आपको L P D D R four X का रैम मिलता है अप टू सिक्सटीन जी बी तक। और अगर हम बात करूँ Exynos 2100 की, इसमें आपको अप टू सिक्सटीन जी बी तक रैम का सपोर्ट मिलता है L P D R five के साथ। तो अगर दोनों के साथ कंपेयर, एक टेक्नोलॉजी आपको बेटर आपको देखने को मिलता है। उसके साथ ही अगर हम डिस्प्ले सपोर्ट के बारे में बात करूँ, आपको Mediatek Dimensity 1000 plus full H D तक ही डिस्प्ले को सपोर्ट कर सकते हैं 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ। और उसके साथ ही अगर हम बात करूँ Exynos 2100 की, ये 4K तक डिस्प्ले को सपोर्ट कर सकता है 60 हर्ट्ज के साथ और उसके साथ ही फुल एच डी को 140 हर्ट्ज के साथ सपोर्ट कर सकता है। कैमरा की सपोर्ट की अगर हम बात करूँ, आपको Exynos 2100 में आपको कैमरा सपोर्ट मिलता है 192 MP तक को अप टू ए कैमरा को सपोर्ट कर सकता है। डुअल कैमरा आपको 25 प्लस 25 को सपोर्ट कर सकते हैं। उसके साथ ही 4K 60 FPS और उसके साथ ही फुल HD 120 refresh rate के साथ और उसके 720 240 रिफ्रेश रेट के साथ। उसके साथ ही अगर हम बात करूँ Mediatek Dimensity 1000 plus की, सपोर्ट मिलता है अप टू 88 MP तक और डुअल कैमरा को ये 32 प्लस 16 MP को सपोर्ट कर सकता है। फुल एच डी video को शूट कर सकता है, 4K तक भी video को शूट कर सकता है। बात कर ले दोनों के अगर एक और चीज़ के बारे में बात किया जाए, यानी कि अंतुतु बेंचमार्क स्कोर के बारे में बात किया जाए, आपको Exynos 2100 का अंतुतु 6,50,000 से भी ज़्यादा ऊपर आ रहा है और जो Mediatek Dimensity 1000 plus है इसका अंतुतु आपको 5,30,000 के आसपास आ रहा है। तो अगर दोनों के साथ कंपेयर किया जाए तो क्लियर विनर निकल के आता है Exynos 2100। तो दोस्तों ये था आज का video. अगर आपको video पसंद आया ना, video लाइक करना, जाते जाते कमेंट करके बताना इस video में आपको कौन सी चीज़ पसंद आया, कौन सी चीज़ को मुझे इंप्रूव करना चाहिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video पर, तब तक के लिए बाय बाय।